नमस्कार मैं आज आप लोगों के साथ फिर से नए टॉपिक के साथ और नए एनर्जी के साथ आया हूँ और मैं आप लोगों से एस्टेक्ट करता हूँ कि आप लोग भी मुझे उसी एनर्जी के साथ अपना काम 3D मोडल्स मुझे नए कॉंसेप्ट के साथ नए डिजाइन के साथ इनोगेटिव आइडिया इसके साथ आप मुझे प्रवड करोगे दिखाओगे ताकि मैं और कुछ अच्छा नया आइडिया दे सकूँ तो आज हमारा जो टॉपिक है और डिजाइन और अल्ट्रा मोडन बस स्टॉप और मैट्रोपोलिटन सिटी यह दिया हुआ 2015 के लिए सिंपल सी बात है अभी 2020 चल रही है और आपको जो बस स्टॉप डिजाइन करना है 2050 के लिए करना है तो आप थोड़ा सा सूचू कि आप लोगों को कितना ज्यादा हाइटेक और मोडन करना पड़ेगा कितने स आपको फोकस करना पड़ेगा इढ़ जि यह ने बौह रहा हूं मैंने कुछ पोइंसेहां पे निकाल कररके रखे हुए हैं मैं यह ने बौह रहा है आप लोगों को पी जो मैने पोइंस लिया हां वो भी आपको लेना है और उसके यिर डिजाइन किया हो घृप इज så में बस स्टॉपज होते हैं उन सी जो को आपको सोचना है और उसको इंप्लीमेंट करना है जो डिफेंट मैट्रेयल्स आपको प्रोहीड किया गया है तो पहला पॉइंट जो हमारा कि बस स्टॉप पे मैप एविलेबल होना चाहिए मैप इन्दर सेंज कि किसी वह कौन से रूट में जाना है कैसे जाना है वह कहां पर इसटॉप हैं वह वहां पर बस टॉपज पे पर देखे और वहां पर देखने के बाद उसे पता चल जाएगा कि वह किस प्लेस पर स्टॉप पर बहुत पाडेंगे, कि वहां सी यह आप जान कुछ भी है तो वहां पर गंदगी में ख़ला सकते बस इस टोपेज में लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है कापी टाइम तरक वीट करना पड़ता है तो मेल और फीमेल वोस्रूम ही होना जरूँगी है सीटिंग एरेज़मेट इससवाइब यह जबाखने के लिए चेहररा नेहीं हो نहीं हो पाता है तो हमें बैसिकली फोकस करना है कि वो कम जगा में ज्यादा लोग कैसे आ सकते हैं तो इसी दिए हमें वो सिटिंग आरेजमेंट के जी लिए सित्प माइन में रखना है कि जो लोग सीनियर सिटीजियन हों जो बाट बाती हमें यंग जनरेशन के लिए वेगरब